लेटेस्ट न्यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले बॉलेवुड एक्टर सेफ अली खान ने हाल ही में देश भर में चल रहे मीटू कैम्पेइन के बारे में अपनी राय रखी और कहा कि जिन लोगों पर आरोप लगे है उन्हें कड़ी सजा मिलनी चाहिए मीडिया से बाचीत करते हुए सेफ ने कहा कि बॉलेवुड में हम जान यंग लड़कियों का फाइदा उठाना काफी दर्दनाक है जो काम की तलाश में फिल्मों में आने के लिए जद्दो जहद करती हैं हम लड़कियों के साथ ऐसा बरताव नहीं कर सकते हैं जब सेफ से पूछा गया कि आपकी बेटी साहर भी केदारनात और सिंबा से बॉलेवुड में कदम रखने वाली हैं अगर कोई आपकी बेटी के साथ गलत करता है तो आपका रेक्शन कैसा होगा इस सवाल का जवाब देते हुए सेफ ने कहा कि अगर कोई मेरी बेटी को घलत नजर से देखता है तो मैं खुद उसके पास जाओंगा और सीधा उस आदमी के मुह पर घूसा मार कर उसकी अंख फोर दूँगा अगर सार मुझे बताती है कि इस लड़के ने मुझसे कहा कि कोट में मेरे खिलाफ जाएंगा तो मैं माफी मांगता हूँ मेरे पास कोट जाने का टाइम नहीं है मैं मामले को पंच्च मार करकी सैटल कर लूँगा क्योंकि मेरे पंच्च मारने के बाद वो अगली बार किसी भी लड़की के साथ घलत हरकत करने की कोशिश नहीं करेगा उन्होंने आगे कहा कि हर लड़की के पास इस तरह की सुरक्षा होनी चाहिए